तो दोस्तों आज बात करते हैं Redmi 9 Prime और Redmi 9 Power के बारे में कि इन दोनों डवाइस में से कौन सा डवाइस लेना आपके लिए बेहतर रहेगा क्योंकि सेम ब्राण्ड के दो डवाइस लगवक सेम प्राइस रेंज में आते हैं चीमत की बात करें तो दोनों ही डवाइस में आपको मिलते हैं दो वीरिन सबसे पहले बात करते हैं Redmi 9 Power की तो यहां 4G वीरेम 14GB internal memory version मिलता है आपको 11,000 रुपए का और 428GB internal memory version है दस अजार रुपए का और 4G वीरेम 14GB internal memory version है 11,000 रुपए का यानि दोनों ही डवाइस के प्राइम या फिर हजार रुपए सस्ता होने के बावजूद कहीं न कहीं Redmi 9 Prime भी Redmi 9 Power से बहतर प्रफॉम करता है तो यहीं discussion इस वीडियो में करते हैं सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही डवाइस के डिजाइन की तो बात करें अगर Redmi 9 Power और Redmi 9 Prime के डिजाइन के बारे में तो क आज से पहले किसी डिवाइस में देखने को नहीं मिला कि आपको कॉन से डिजाइन ज्यादा पसंद आता है हाला कि केमरा प्लेसमेंट की बात करना तो वहां Redmi 9 Power मुझे ज्यादा बहतर लगा एस कंपेर डू रेड्मी 9 Prime में आपको रेर पर ही fingerprint scanner दिया गया है जबकि Redmi 9 Power में आपको मलता है power key के उपर फ्रेंट बर दोनों में ही आपको मलता है टाइब वी नॉच डिस्प्ले चार्जिंग के लिए दोनों ही डिवाइस में समोर एच्टी कार्ड के लिए ट्रपल दिया गया है यानि कि दोनों ही डिवाइसे एक साथ यूज कर सकते हो डिस्प्ले की लेकिन तो सेम है लेकिन आपको थोड़ा सा डिफ्रेंस देखने को मिलेगा यहां रेडमी 9 प्राइम के डिस्प्ले से ओवर डिस्प्ले के मामले में कैसे सेम स्पेशिफिकेशन होने के बावजूद यहां रेडमी 9 प्राइम के डिस्प्ले से बैटर है यूजर अपडेट के बात करें तो दोरों ही डिवाइसे यहां यूजर पर रन करते हैं रेडमी 9 प्राइम यूजर अब यूजर अगर फीचर्स की बात करना है तो कुछ स्पेशल फीचर्स की बात करें तो यहां भी डौनों ही एक्जेक्ट सेम हैं इसके अलावा दौनों में फिंगर्मिंट स्कैनर के साथ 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 फेस लॉकिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है सारी की सारी चीजें आपको दौनों ही देखने को मिल जाता है और यूजर के मामले में यहां कोई भी डिफ्रेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा आपको दौनों ही डिवासले में पर आपको मिलता है अप्र प्राइमरी लेकिन रेयर पर यहां प्राइमरी कैमरा के चेंटम 2.2 बाकिका 8MP का अल्टावाइड लेंस 5MP का एक मैक्रो लेंस और 2MP का एक डेप सेंसर केमरा फीचर्स की बात करनों तो दोनों ही डिवास में आपको यहां देखने को नहीं मिलेगा केमरा पॉफर्म बनाया है रैड्म 9 वर्सर दम्यैंण पावर केमरा कं जन्डेइल में डेखने के लिए यह कूठ सकते हो जबकि rare color, Redmi 9 Prime पर oversaturated so होता है. तो rare camera के auto mode के photos की बात करो, तो वहाँ यही issue देखने को मिलता है. अलोगि Redmi 9 Power में भी आपको कभी-कभी white balance का issue देखने को मिल सकता है, जिस वज़या से आपको yellow इस photo शो हो सकते हैं. डिटेलिंग की बात करना, तो वहाँ दोनों ही devices काभी कमाल का perform करते हैं, क्योंकि auto mode पर Redmi 9 Power से भी आपको 12MP की photo मिलती है, 48MP की नहीं. Ultra white photos की बात करना, तो यहाँ Redmi 9 Power completely Redmi 9 Prime से बहतर है, सबसे पहला तो colors का ही difference यहाँ देखने को मिलता है, इसके अलाबा, Redmi 9 Power में आपको बहतर dynamic range देखने को मिलेगी, as compared to Redmi 9 Prime के ultra white photos से. Rare camera के 14 mode की बात करना, तो तो तोनक हाई Ace Detection कमाल का है, लेकिन अगर इन दोनों फोटो को आपस में compare करना, तो यहाँ Redmi 9 Prime बहतर performance देता है आपको as compared to Redmi 9 Power. Redmi 9 Power में आपको under saturated colors सो होते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, pictures washout शो होती है, इसके अलाबा, skin tone की बात करें, तो वो भी wide-white सो होती है. जबकि same condition में Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power के comparison में बहुत हद तक natural perform करता है. फ्रंट केमरे की बात करें, तो कुछ यह performance आपको यहाँ देखने को मिलती है, यहाँ भी Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power के comparison में ज़्यादा natural perform करता है. इसके अलाबा, अगर फ्रंट केमरे के protein mode की बात करें, तो दोनों का ही age detection ठीक ठाक है, आपको यलोई selfie देखने को मिलती है, कभी-कभी आपको red color oversaturation का issue भी देखने को मिलता है, जोकि same condition में Redmi 9 Prime बहुत हद तक natural perform करता है. ब्यूटी एफेक्ट दोनों का ही ठीक ठाक work करता है, natural लगता है. तो फ्रंट केमरे में मुझे Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से ज़्यादा बहतर लगा. Low light photography की बात करें, तो यहाँ Redmi 9 Power completely Redmi 9 Prime से बहतर है, जैसा कि मिन फोटोस में देख सकते हो, same condition में Redmi 9 Power से आपको brighter photos देखने को मिलते हैं, जब की Redmi 9 Prime उस condition हो, बहुत ही बेकार perform करता है. तो camera performance के मामले में यही बोलूँगा, कि दोनों ही devices पर आपको मिली जूली performance देखने को मिलती है, फ्रंट केमरे में जहाँ Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से बहतर perform करता है, तो rare camera पर auto mode पर Redmi 9 Power, Redmi 9 Prime से बहतर perform करता है, कुछ कंडिशन में Redmi 9 Prime बहतर है, कुछ कंडिशन में Redmi 9 Power, बात करना हैं, अगर hardware की तो Redmi 9 Power में आपको मिलता है Snapdragon 662 processor, Redmi 9 Prime में आपको मिलता है Helio G80 processor, यह हैं दोनों ही devices के N22 benchmark के score, सब यहाँ पर अगर overall performance की बात करें, तो Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से बहतर है, कॉमन यूज में आपको किसी device में को इशू देखने को नहीं मिलेगा, गेमिंग की बात करें, तो वहाँ पर Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से बहतर perform करता है, अगर आप लोग graphics gaming की बात करना हैं, दोनों पर यह काफी कमाल की performance देखने को मिल जाती है, वहाँ आपको को इशू देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन मीडियम ग्राफिक्स गेमिंग में Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से बहतर है, मल्टी टास्किं में भी Redmi 9 Prime, Redmi 9 Power से बहतर perform करता है, हलाकि storage type की बात करें, तो वहाँ read speed, Redmi 9 Power की बहतर है, बाकी का दोनों ही डिवाइस को मर्यूटर मुटी टास्किं में कमाल के हैं, बैटरी की बात करना, तो Redmi 9 Power में आपको मिलती है 6000 mh की बैटरी, और Redmi 9 Prime में आपको मिलती है 5000 mh की बैटरी, दोनों ही डिवाइस 18W चार्जिंग सपोर्ट करते हैं, दोस्तों यहीता मेरा Redmi 9 Prime और Redmi 9 Power की वीच ओवरॉल फॉल कंपेर जन, अब यहां पर दो चीज़ें एकदम किलियर हैं, अगर आपको गेमिंग के लिए कोई डिवाइस चाहिए तो फिर वहाँ Redmi 9 Prime आपके लिए बहतर रहेगा, अगर 5RMH की बैटरी से आपका काम नहीं चलता और केमरे में आपको बहतर पॉफरमेंस चाहिए तो उस कंडिशन में Redmi 9 Power आपके लिए बहतर रहेगा, तो दोस्तों बुजबने वीड़ आपको पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब, अगले वीडियो में जल्दी ही अप्लोट करूँ में तब तक के लिए बुट बाई आपका दिन शोब हो,